Hello guys, welcome to stock market trading platform पे मैं कुलदीप आपके लिए एक अनदर वीडियो के साथ। आज है 22 अप्रैल और आज था Weekly Expiry था अप्रैल महीने का, जो है सेकंड लास्ट Weekly Expiry था। उस एक्सपायरी आज काफ़ी अच्छा एक्सपायरी था। एक्सपायरी को लेके मैं आज पहले बात करूंगा और उसके बाद मैं आपसे बात करूंगा कि कल क्या हो सकता है। और इसके अलावा मैं एक आपको छोटा सा एक लर्निंग दूंगा। इस वीडियो को अंत तक देखिए। इस वीडियो में मैं काफ़ी सारा आपको सीखने लायक काफ़ी सारा चीज़ है वो बता दूंगा। पहले हम लोग समझ लेते हैं, फिलहाल मार्केट कंसोलिडेशन मोड पे था और आज मॉर्निंग में एक अच्छा खासा गैप डाउन के साथ ओपन, ओपन हुआ था मार्केट एंड उसके साथ लगभग मार्केट आज वहाँ से एक अच्छा खासा रिकवरी देके एक करीबन banknifty एंड निफ्टी ने एक अच्छी खासी एक स्ट्रांगनेस दिखाया। banknifty का एक अच्छा खासा स्ट्रांगनेस है निफ्टी में थो निफ्टी के कंपैरिजन में। हम लोग बात करते हैं nifty 50 है करीबन 14,406 पे बंद दिया है और banknifty में करीबन 31,782 पे बंद दिया है। तो क-, अगर देखोगे तो banknifty में काफ़ी टाइम से यहाँ पे एक अच्छा खासा सेलिंग था और उस सेलिंग को चलते हुए यहाँ पे एक काफ़ी अच्छा एक आज रिकवरी दिखाई दिया। अभी बात करते हैं फ़िलहाल जो है, अ, बा-, लाइक Globalmarket है वो SGX NIFTY कहाँ चल रहा है, 14,436 पे चल रहा है। एंड इसके अलावा banknifty जो है वो आपको जैसे कि फ्यूचर आपको पता है। सो आने वाले टाइम में आपको देखना है यहाँ पे आज का और भी ट्रेड में क्या था वो एक चीज़ बता दूंगा आपको, और उस ट्रेड में आपको पता चलेगा कि आज के जो बेस्ट स्टॉक्स क्या था, जो अच्छे खासे मूवर्स थे वो बैंकिंग का एक नंबर वन स्टॉक्स था आईसीआईसीआई बैंक, करीबन 579 पे बंद दिया है, करीबन स-, साढ़े तीन टक्का ऊपर बंद दिया है। आईसीआईसीआई बैंक, विप्रो, जेएसडब्ल्यू ये सारे स्टॉक्स हैं बहुत अच्छे खासे एक, अ, रफ्तार तेज़ी के साथ बंद चु-, दे चुके हैं। और toplosers में अगर आप देखोगे तो करीबन टाइटन कंपनी, श्री सीमेंट्स है और एफएमसीजी के काफ़ी सारे स्टॉक्स है। तो हम लोगों को कल देखना है अपॉर्चुनिटी, अगर मार्केट फ्लैट ओपन होता है तो यहाँ पे एफएमसीजी स्टॉक्स में आप, अ, डाउन, अ, एवरी डाउन साइड में आप बॉ-, बाय कर सकते हो। हालांकि मार्केट में काफ़ी टॉप फ्रंट पे न्यूज़ चलता है कि जिस हिसाब से मार्केट में काफ़ी सारा पैनिकनेस है, उस पैनिक को चलते हुए आपको एफएमसीजी ब-, स्टॉ-, स्टॉक्स आप बिल्कुल बाय कर सकते हो और उसको होल्ड कर सकते हो लॉन्ग टर्म के हिसाब से। तो ये this is the best advice for you as well as मैं आपको बताऊंगा यहाँ पे निफ्टी में कल के लिए आपको लेवल है करीबन 14,540 का लेवल है एंड नीचे 14,200 का। मार्केट में मोर, अ, प्रोबेबली पॉसिबिलिटीज़ है, मार्केट दोनों साइड मूवमेंट कर सकता है, करीबन 200 पॉइंट अप एंड डाउन कर सकता है, निफ्टी की बात कर रहा हूँ मैं। तो उसी को चलते हैं कल आपको एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी मिल सकता है और उसी को लेके आपको एक, अ, अच्छा खासा आप ट्रेड कर सकते हो। I hope ये बताया हुआ सारा इन्फॉर्मेशन आपके लिए काम आएगा और आप इससे थोड़ा मुनाफा कमा सकते हो। ये बस यहीं पे वीडियो एंड करता हूँ, मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो के साथ। Till then good bye.